नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील आपका होस्ट दोस्त फ्रॉम Ecom-Tech Ka Tadka. और दोस्तों टाइटल, वीडियो का टाइटल देख के आप थोड़ा सा समझ गए होंगे कि ये video e commerce business, wholesale business या फिर किसी भी बिजनेस के रिलेटेड नहीं है, वो सब्जेक्ट पे बिल्कुल नहीं है। तो अगर आप लोग इस सब्जेक्ट के बारे में सोच के आए हैं तो शायद आपको ये वीडियो हेल्पफुल ना हो। बट यहाँ पे मैं आज कुछ और सब्जेक्ट के बारे में बात करना चाहता हूँ और वो सब्जेक्ट इतना इम्पोर्टेंट है आपके लाइफ में, किसी की भी लाइफ में, कि उसके बिना आपकी लाइफ में कुछ पॉसिबल है ही नहीं, ठीक है। और जिसकी वजह से जिसकी वजह से मेजरली जो वीडियो के टाइटल में मैंने लिखा है I am tired, i want to quit, इसका नतीजा आता है, ये आपको देखने मिलता है। और वो सब्जेक्ट है motivation. अब ये मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों ने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे, बहुत सारे लोग हैं, मैं कह सकता हूँ लेजेंड्स हैं यूट्यूब में जो motivation के बारे में डेडिकेटेड वीडियोस बनाते हैं। उसमें से आ, मेरे फेवरेट हैं सर महेश्वरी जी, संदीप महेश्वरी जी। उनके मोटिवेशनल वीडियोस के बारे में मैं कुछ ज़्यादा नहीं कह सकता। उनका जो फोकस है to give knowledge about how to keep yourself above the normal people in terms of thinking is just outstanding. मतलब मैं एक्सप्रेस नहीं कर सकता, उतना इम्प्रेस्ड हूँ उनसे। और भी बहुत सारे लोग हैं जो आपको बहुत मोटिवेट करते हैं यूट्यूब के थ्रू, ठीक है। यूट्यूब अब बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म बन चुका है जहाँ से आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन, काफ़ी सारी नॉलेज, मोटिवेशनल हो, बिजनेस रिलेटेड हो, कुछ भी हो, वो सारी चीज़ें मिलती हैं। बिजनेस रिलेटेड भी बहुत सारे चैनल्स हैं, ठीक है। लेकिन कुछ भी हो, at the end everything is in vain अगर आप में वो motivation वाली आग नहीं है तो। सेल्फ motivation की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, सेल्फ motivation वाली वो आग नहीं है। अगर आपको कितने भी लोग मोटिवेट कर दे, कितने भी लोग कि हाँ तू ऐसा है वैसा है, तू सब कर सकता है, बट अगर आपको अंदर से ही बिलीव नहीं है खुद के ऊपर कि मैं कर सकता हूँ, I can do it, I can learn it, I can improvise it, तो आप नहीं कर पाएंगे वो चीज़। आपको सेल्फ motivation की सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी rather than external motivational factors, जैसे कि जो भी motivation आपको दे रहा है, आपके पेरेंट्स हैं, आपके दोस्त हैं, आपके गुरु हैं, ठीक है। लाइफ में एक गुरु भी होना बहुत ज़रूरी है जो आपको हमेशा जो है वो सही डायरेक्शन दिखाए, मोटिवेटेड रखे। लेकिन आज के ज़माने में गुरु का कॉन्सेप्ट जो है वो ऑलमोस्ट ज़ीरो है, ठीक है। बहुत सारे लोग मानते हैं कि Guru is just like a movie, ठीक है। गुरु मूवी देखी होगी आपने, बस एक मूवी है, there is nothing realistic, but trust me, guru एक होना बहुत ज़रूरी है सबके लाइफ में, to keep you engaged, to keep you informed, to keep you knowledgeable and to keep you float.
all the way to your life. ठीक है, पूरी जर्नी में आपको आगे बढ़ने में वो मदद करे, तो वो गुरु को एक गुरु एक बनाना बहुत ज़रूरी है। Now coming back to the self motivation factor. अब मुझे पता है कि जो इंडस्ट्री में मैं हूँ, आप भी जो इंडस्ट्री में हैं या फिर जॉब कर रहे हैं, आपको motivation के साथ साथ डीमोटिवेट करने वाले लोग ज़्यादा मिल जाएंगे। ठीक है, it's quite obvious कि डीमोटिवेट करने वाले लोग ज़्यादा मिल जाएंगे और आप ज़्यादातर जो फोकस करते हैं वो फोकस करते हैं towards people who demotivates you. अगर आप जॉब कर रहे हैं कहीं पर भी, ठीक है, आपके ऑफिस में दस लोग हैं जिसमें से आपको तीन लोग मोटिवेट करते हैं, सात लोग डीमोटिवेट करते हैं, तो आपका फोकस वो सात लोगों की तरफ ज़्यादा रहेगा, ऑब्वियस सी बात है। लेकिन अगर आपको वो दस में से नौ लोग डीमोटिवेट नहीं कर रहे हैं, पॉजिटिवली मोटिवेट कर रहे हैं, और एक बंदा कंसिस्टेंटली डीमोटिवेट कर रहा है, तो भी आपका फोकस वो बंदे पे ही ज़्यादा रहता है, because your mind has become like that and it's not hundred percent your fault, it's the fault of the technology. क्योंकि इसमें हमको बहुत सारी चीज़ें ऐसी देखने मिलती हैं, इतने हम ऑक्यूपाइड हो गए हैं कि हम अपने आप को ग्रो करने का मौका ही नहीं दे रहे हैं। We are not giving time for ourselves to grow in our day to day life. हम ज़्यादातर बिजी रहते हैं सोचने में कि भाई आज क्या तूफानी करना है, ठीक है। एट the young age जो यंगस्टर्स है हमारा, जो यूथ है हमारा इंडिया का, they are spending most of the time on internet doing nothing. Uh, it's fact, doing nothing like playing games, uh, being on Facebook, being on YouTube, entertainment, entertainment, entertainment. Uh, जो लोग कर रहे हैं वो लोग एक्सेप्ट करेंगे, जो लोग नहीं कर रहे हैं that's a good sign. लेकिन मैंने बहुत बार पहले भी कहा है, try to delete all the games from your phones, everything that is related to entertainment for some time. थोड़े समय के लिए आप इसको डिलीट करके देखिए and see how your body and your mind reacts. बहुत ज़रूरी होता है ये, ठीक है। <laughs> अब ये सारी चीज़ें आपने देखी होगी नो डाउट, बट मैं ये क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि without you know having control in your mind, without having a control in your body, you can not become a good businessman, ठीक है, और a professional for that matter. आपको self control for your body and your mind is very much important. For that people do yoga, meditation बहुत सारे लोग करते हैं, बट स्टिल इंटरनल सेटिस्फैक्शन जो है, इंटरनल पीस जो है, वो नहीं मिलता है, because वो पेशेंस लेवल नहीं है आज। आज का अगर मैं न्यूज़पेपर खोलता हूँ एवरी डे मॉर्निंग, वहाँ पे इतनी खतरनाक खबरें होती हैं, इतने मतलब बोलने लायक नहीं है, इतने टेरिबल न्यूज़ होते हैं वहाँ पे। मैं सोचता हूँ कि how can somebody do like this, ठीक है, कैसे कर सकते हैं। बट आज से if you just imagine, आज से तीस साल पहले या चालीस साल पहले when we didn't have so much of technology, इतना सब कुछ नहीं होता था। आज के ज़माने में ज़्यादा होता है because you are not controlled by yourself, you are controlled by someone else और समथिंग एल्स। समवन भी हो सकता है और समथिंग भी हो सकता है। तो आपको समझना पड़ेगा, are you controlled by someone else और are you controlled by something else, ठीक है। Try to stay away from those things और those people who are controlling you and your mind, ठीक है। Because at the end if you want to grow in life you have to control yourself. आपको खुद को कंट्रोल करना पड़ेगा, आपको खुद को बिलीव करना पड़ेगा अपने आप पे कि you can do it. And if somebody is telling you yes you can do it, walk with that person, मतलब उनके साथ रहिए। हाँ, मोटिवेट, कम से कम मोटिवेट कर रहा है कि yes you can do it, okay fine, if it's not working this way try this way, okay try that way, try, keep trying, keep trying. But the word try अब वो सिर्फ एक कहने के लिए रह गया। ट्राई जो है वो ज़्यादातर लोग नहीं करते हैं। गिव uh, अप जो है ये वर्ड वो ज़्यादा यूज़ होता है। They want to give up easily, कुछ भी नहीं हुआ just give up, do something else, कुछ भी नहीं हुआ give up, do something else. Your life is entirely gone in giving up and doing something else. But uh, it's theoretically proved many times कि अगर आप एक ही गोल के पीछे फोकस करते हैं कंटिन्यूसली तो वो डिफ़िकल्ट कितना भी हो वो अचीव हो जाता है। But yes, you need guidance from people who can make it possible. आप अकेले ही सोच रहे हैं कि मैं माउंट एवरेस्ट में से सुरंग निकाल दूंगा एक तरफ से और दूसरी तरफ से निकल जाऊंगा, तो वो पॉसिबल नहीं है। Obviously there is some limit, but ऐसा भी नहीं है कि वो पॉसिबल नहीं है। It is possible कि एक तरफ से सुरंग की और दूसरी तरफ से निकाल दी, बट उसमें आपको हेल्प चाहिए होती है, उसमें गाइडेंस चाहिए होती है, उसमें टेक्नोलॉजी चाहिए होती है। So you need all that collaborated to achieve your goal. Like you need technology, you need guidance, you need an expert, you need subject matter expert, uh, everything you need to achieve that goal. But again, self belief होना पहले सबसे ज़्यादा important है। uh, मैं भी बहुत बार सोचता हूँ यार क्या दिमाग ख़राब हो रहा है बिजनेस में, जॉब कर लेता हूँ जॉब कर लेता हूँ। बहुत साल से ऐसा मैं सोचता था स्टार्टिंग में, यार दिमाग ख़राब हो रहा है, बिजनेस इतना इतना लफड़ा होता है बिजनेस में। लेकिन I didn't give up, I continued continued continued, ठीक है। बहुत साल स्ट्रगल किया, those people who were around me they know, बहुत साल स्ट्रगल किया। ऐसा नहीं अभी भी uh, मेरी लाइफ सेट है, अभी भी स्ट्रगल कर रहा हूँ और मरते दम तक करता रहूँगा, ठीक है। Struggle will never go from your life. एक आज है तो दूसरी कोई नई स्ट्रगल आएगी, बट How to handle this those struggles with a smile is something which ninety-nine percent people don't know कि कोई भी प्रॉब्लम आता है तो उसको हम टैक्टफुली आराम से कैसे हैंडल करें। Major time, most of the time ऐसा होता है कि जो भी स्ट्रगल आता है उसमें हम पैनिक हो जाते हैं और in that moment of panic we do something crazy, हम कुछ गलत कर देते हैं, मेजरली गलत गलत कर देते हैं, गलत डिसीजंस ले लेते हैं लाइफ में, और उसका नतीजा जो होता है वो बहुत ही ख़राब आ जाता है। अब मैं ये सब आपको इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों कि भले जितने लोग देखेंगे ये वीडियो, I don't mind, पाँच सौ हज़ार जितने भी देखेंगे, but if you are there with anyone in life, you have to always ensure कि कोई हो या ना हो, you have to keep going, there is no other option, कोई अदर ऑप्शन नहीं है, you have to continue in life because life is all about struggle. And never think of giving up in your life. Uh, giving up in the sense, बहुत सारे लोग सुसाइड कर लेते हैं, मैंने देखा है वेरी क्लोजली, क्लोजली मतलब सामने नहीं होते हुए देखा obviously, but very close people of my life, they have done something miserable like this due to many reasons, ठीक है, और people are still doing it, okay, and as I said because of many reasons जो मैं अभी शायद समझ ना पाऊँ, बट जहाँ तक मुझे लगता है कि अगर कोई चाहे कंट्रोल करना तो कर सकता है, because see you have work pressure, you have school का प्रेशर, कॉलेज का प्रेशर, स्टडी का प्रेशर, बॉस का प्रेशर, वाइफ का प्रेशर, हस्बैंड का प्रेशर, पेरेंट्स का प्रेशर, फाइनेंशियल लॉस का प्रेशर, ठीक है, और भी कितने सारे प्रेशर्स होते हैं, लव लाइफ का प्रेशर, ठीक है, ब्रेकअप हो गया उसका pressure, but giving up is not an option. मतलब अब सुसाइड करना या किसी की लाइफ बिगाड़ देना, you know, making someone life, someone else's life miserable to take a revenge is not the solution. It's just like putting yourself in trouble. बहुत सारे लोग मैं देखता हूँ कि रिवेंज लेने के चक्कर में सामने वाले को आ, कुछ कर दिया, तो how is it going to help anyone? It's not going to help anyone, because at the end जो गया वो तो जाएगा ही, और जो जिसने जो किया है वो भी भुगतेगा, उसके पेरेंट्स भी भुगतेंगे, रिलेटिव्स भी भुगतेंगे, समाज में नाम भी खराब होगा अगर समाज में बिलीव करते हैं आप, ठीक है, मैं भी करता हूँ, समाज is important, but society में या फिर अपने देश में या फिर जो भी नाम खराब होगा, तो ये नहीं सोचते लोग। Revenge, anger मैं क्या बोल रहा हूँ मुझे नहीं पता, ज़्यादा ज़्यादा भावुक हो चुका हूँ मैं, लेकिन कहने का मतलब ये है कि आपको शायद कोई मोटिवेट करे या ना करे, आप अपने आप को मोटिवेटेड रखो। There is always a way ahead, just follow your guru. एक गुरु बना लो अच्छा सा, ठीक है, और गुरु के साथ रहो और गुरु आपको गाइड करेगा। देखिए, ज़रूरी नहीं है कि जो गुरु है वो साधु बाबा के ड्रेस में हो, ठीक है, लंबी सी चोटी हो, वो नहीं है गुरु। Guru is someone whom you believe from from bottom of your heart कि हाँ जो भी बंदा है या बंदी है वो मेरे को सही गाइडेंस दे रहा है या दे रही है, without expecting anything from them, ठीक है। गुरु दक्षिणा बाद में देते हैं लोग, ठीक है। तो गुरु जरूरी नहीं है कि कोई ऐसा बंदा होना चाहिए, he could be और she could be your wife, husband, your friend, ठीक है, parents, your mom, your dad, anybody, but उस उनको, वो पर्सन को आपको एज अ गुरु एक्सेप्ट करना पड़ेगा इन लाइफ, और वो कील ठोक देनी पड़ेगी कि हाँ ये बंदा जो है वो मेरा गुरु है, whatever he says I will focus on that stuff. हाँ, अगर ऐसा है कि वो गुरु जो है उसको कुछ नॉलेज ही नहीं है, जो भी आ रहा है वो बोल रहा है मुँह, तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है। Should be something realistic, should be practical, कि आप भी थोड़ा कॉमन सेंस यूज़ करके समझ पाए कि जो गुरु है वो सही चीज़ बता रहा है, ठीक है। ऐसा ना कि गुरु बोल रहा है चल कुएं में कूद जा तो आप कूद गए, नहीं, ऐसा नहीं, ठीक है। तो वो चीज़ आपको समझना पड़ेगा। तो ये वीडियो मैंने आपको इतने टाइम के बाद इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि हम कितनी भी मेहनत कर लें बिजनेस में, जॉब में, कहीं पर भी, अगर आप में सेल्फ motivation वाली चीज़ नहीं है, सेल्फ motivation motivation आप अगर मोटिवेशनल फैक्टर्स में ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे हैं, it is very difficult to grow in personal life, professional life, in any life. Life जो है वो एक मतलब जेल की तरह रह जाएगी, it's not going to work out. So that's it. आज के वीडियो में इतना ही कहना चाहूँगा। और हाँ, आ, कोशिश करूँगा और थोड़े अगर वीडियो पसंद आया तो और मोटिवेशनल वीडियोस में बनाऊँ, क्योंकि बिजनेस में motivation बहुत ज़रूरी होता है। पूरा दिन गधे की तरह मेहनत कर करके कर करके कुछ मिलता नहीं है, बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं, बट डेफिनेटली मिलता है। वो सब्जेक्ट पे मैं अभी बात नहीं करूँगा। कितनी भी आप गधे की तरह मेहनत कर लो, कुछ ना कुछ तो मिलता ही है, ठीक है। ओके, सो that's it. और वीडियोस में लेके आऊँगा डेफिनेटली दोस्तों, कोशिश करूँगा बहुत सारे वीडियोस लाने की। I will try my best. Thank you guys, take care, and once again thank you for watching this video. And if you liked it, please like, share, subscribe करना मत भूलिएगा। As I said, <laughs> motivation मुझे भी मिलता है, ठीक है। So that's it, thank you, take care, bye bye, God bless you.